नमस्कार दोस्तों, आप जुड़ चुके हैं Sirsa Ki Aawaz न्यूज़ के साथ। मैं आपका दोस्त सोनू शर्मा। सभी साथियों से गुजारिश है कि सबसे पहले आप यह बता दें कि आवाज़ ठीक ठाक आ रही है या नहीं आ रही। जो साथी जुड़ चुके हैं उनसे अनुरोध और विनती है कि वो बता दें कि आवाज़ ठीक ठाक आ रही है या नहीं आ रही। फिर मैं अपनी बात शुरू करूंगा। सभी साथियों से गुजारिश है कि बताएं कि आवाज़ आ रही है या नहीं आ रही। Sirsa Ki Aawaz पर हम लाइव आपके साथ जुड़ चुके हैं और सभी साथियों से गुजारिश करूंगा कि कोई कमेंट करके साथी बताएं। जीतू सोनी जी कह रही हैं आ रही है आवाज़, आ रही है क्या साथियों? राम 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 बंसी लाल जी राम राम, वंशराज मेहता जी आ रही है, ठीक है जी, शुरू कर देता हूँ। साथियों, कल हरियाणा सरकार द्वारा आज से एक हफ्ते का लॉकडाउन घोषित कर दिया है साथियों। उसके बाद लगातार आप जैसे भाई बंधुओं के लगातार फ़ोन आ रहे हैं कि क्या चीज़ खुले रहेंगे, क्या चीज़ बंद रहेगी। तो आपको मैं पूरी डिटेल बता देता हूं साथियों कि क्या चीज़ खुले रहेगी, क्या चीज़ बंद रहेगी। लगातार सौ डेढ़ सौ फ़ोन आ चुके हैं, रात से भी फ़ोन आ रहे हैं कि भाई साहब क्या खुला रहेगा, क्या बंद रहेगा। तो साथियों मैं आपको बता देता हूं कि क्या चीज़ खुली रहेगी। सरकारी विभाग के जो भी ऑफिस हैं वो खुले रहेंगे साथियों, नोट कर लियो। सरकारी जो विभाग हैं वो खुले रहेंगे। हरियाणा पुलिस अपने कार्य पर रहेगी, होमगार्ड अपने काम पर रहेंगे, होमगार्ड अपने काम पर रहेंगे, सिविल डिफेंस भी अपने काम पर रहेंगे, फायर ब्रिगेड फायर ब्रिगेड हैं वो भी अपने काम पर रहेंगे, इमरजेंसी सर्विस है वो भी शुरू रहेगी, इमरजेंसी जो सर्विस है वो भी शुरू रहेगी। उसके बाद जेल विभाग है वो भी खुला रहेगा, बिजली विभाग है वो भी खुला रहेगा। उसके बाद पानी विभाग है जो वो भी खुला रहेगा, उनके जो कर्मचारी हैं वो भी आ जा सकते हैं। साथियों, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट जो मैन्युफैक्चरिंग जो एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो भी वस्तुएं हैं वो भी खुली रहेगी। स्वास्थ्य विभाग भी खुला रहेगा, हॉस्पिटल, क्लिनिक, मेडिकल और जानवरों के हॉस्पिटल भी खुले रहेंगे, लैब भी खुली रहेगी, चश्मे की दुकानें भी खुली रहेंगी, डेंटल क्लिनिक भी खुले रहेंगे। और सबसे बड़ी बात हम आपको बता दें, जो इमरजेंसी सर्विस है जैसे एम्बुलेंस है, एम्बुलेंस से जुड़ी वस्तुएं जैसे एम्बुलेंस मैन्युफैक्चरिंग जो एम्बुलेंस बना रहे हैं वो बना सकते हैं। एग्रो एग्रीकल्चर से जुड़ी दुकानें और जो किसान हैं वो कहीं भी आ जा सकते हैं। कुछ लोग मजाक ना करें, ये मजाक का टाइम नहीं है। मुकेश, कोई मजाक को टाइम होया कि रात दिन सारे दिन मजाक मजाक, कोई शर्म है को नहीं, कोई ये थोड़ा बहुत अक्ल ले लेनी चाहिए। कोई का आवाज़ नहीं आ रही, सभी दोस्त कह रहे हैं आ रही है आ रही है, क्या सिस्टम है ये आपका?
मछली से जुड़ी वस्तुएँ जो वस्तुएँ मछली से जुड़ी हुई जो फ़ीड सप्लीमेंट है वो भी खुली रहेगी और बैंक हैं, बैंक खुले रहेंगे। सभी साथियों के, कुछ साथियों के सवाल जवाब थे कि बैंक खुले रहेंगे क्या, तो बैंक भी खुले रहेंगे। सभी साथियों से गुजारिश है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। बैंक सभी साथियों से गुजारिश है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। बैंक खुले रहेंगे और आपको बता दूं बैंक के साथ साथ क्या खुले रहेंगे, फाइनेंस कंपनी भी खुली रहेगी और इसके साथ इंश्योरेंस जो कंपनी है वो खुली रहेगी, एटीएम खुले रहेंगे। इसके साथ मनरेगा, सबसे बड़ी और अहम बात साथियों मैं आपको बता दूं, मनरेगा से जुड़े व्यक्तियों के लिए अच्छी खबर है कि मनरेगा पर कोई भी व्यक्ति आ जा सकता है, काम कर सकता है। मनरेगा से जुड़े काम जारी, कार्य जारी रहेंगे। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं पेट्रोल पंप खुले रहेंगे, गैस एजेंसी खुले रहेंगे और क्या नंदीशाला के पदाधिकारी आ जा सकते हैं क्या जी? बिल्कुल भाई साहब, जो नंदीशाला एक उसमें जो नंदीशाला के जो सेवादार हैं वो सेवा कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पेट्रोल पंप, गैस एजेंसी और सीएनजी सीएनजी भी खुले रहेंगे। इसके साथ साथ पोस्ट ऑफिस हैं, पोस्ट ऑफिस भी खुले रहेंगे, पोस्ट ऑफिस भी खुले रहेंगे। सभी साथियों से गुजारिश है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। इंटरनेट सर्विस से जुड़े हुए व्यक्ति जो भी हैं वो अपना कार्य कर सकते हैं। और इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं ट्रेन भी जारी रहेगी, ट्रांसपोर्ट का जो कार्य है वो भी जारी रहेगा। और सबसे बड़ी और अहम बात मैं आपको बता दूं कि हाईवे पर ट्रक रिपेयर की दुकानें और ढाबा वो खोल सकते हैं। हाईवे पर ट्रक रिपेयर की दुकानें और ढाबा वो खोल सकते हैं और किराना की दुकानें खुली रहेगी। इसके साथ साथ राशन की दुकानें, फ्रूट और फ्रूट फ्रूट और सब्जी की दुकानें खुली रहेगी। फ्रूट और सब्जी की दुकानें खुली रहेगी। पंजाब में अगर आपको जाना है, गगन जी का सवाल आया है, पंजाब में अगर जाना है कोई, अगर आपको बहुत ज़रूरी काम है तो परमिशन लेनी पड़ेगी, डीसी ऑफिस से परमिशन लेनी पड़ेगी, तभी आप जा सकते हैं।
फ्रूट और सब्जी की दुकानें खुली रहेगी। प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया ये जारी रहेंगी। केबल सर्विस भी जारी रहेगी। केबल सर्विस से जुड़े हुए व्यक्ति कहीं भी आ जा सकते हैं लोकल। और सरकारी कॉल सेंटर हैं वो भी जारी रहेंगे। और सबसे बड़ी और अहम बात मैं आपको बता दूं, सीएससी जो सेंटर हैं, सीएससी सेंटर होते हैं वो गांव के अंदर वो खुले रहेंगे। सीएससी सेंटर गांव के अंदर वो खुले रहेंगे। कोरियर सर्विस भी जारी रहेगी, कोरियर सर्विस भी जारी रहेगी। Cold service, warehouse, hotel, motel, hotel भी खुले रहेंगे। सबसे बड़ी बात, कुछ लोगों के कमेंट आ रहे थे, पूछ रहे थे भी होटल खुले रहेंगे क्या? होटल खुले रहेंगे, लेकिन होटल की एक कंडीशन है कि कोई व्यक्ति कहीं बाहर आया हुआ है और लॉकडाउन लग गया तो उनके लिए है। और उसके बाद मैं आपको बता दूं कि होटल में कोई मेडिकल से जुड़े हुए व्यक्ति, इमरजेंसी व्यक्ति रुक सकते हैं, आपको मैं बता दूं। और प्लम्बर आ जा सकते हैं, प्लम्बर का जो कार्य है वो कर सकते हैं। प्लम्बर के लिए खुशखबरी है, प्लम्बर अपना कार्य कर सकते हैं। इलेक्ट्रीशियन भी कार्य कर सकते हैं। हम आपको बता दें जो बिजली की दुकानें हैं वो बंद रहेगी, लेकिन जो इलेक्ट्रीशियन है, किसी के घर में जैसे बिजली खराब होगी, कोई खराब हो गया तो वो घर जाकर ठीक करके आ सकता है। इलेक्ट्रीशियन को छूट दे दी गई है। मोटर मैकेनिक, मोटर मैकेनिक को भी छूट दे दी गई है। मोटर मैकेनिक को भी छूट दे दी गई है, वो किसी की चीज़ जैसे मोटर है वो ठीक कर सकता है। कारपेंटर को भी छूट दे दी गई है। सभी साथियों से गुजारिश है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे यह जानकारी सभी साथियों तक पहुंच सके और सभी साथियों की जो मन में शंका है वो भी दूर हो सके। कारपेंटर उसको आज़ादी दे दी गई है। उसके बाद बिल्डिंग का काम, जो पहले से बिल्डिंग जो बन रही है उसका काम जारी रख सकते हैं। और उसके बाद मैं आपको बता दूं, जारी तो रख सकते हैं और जो लेबर है वो दूर से ना मंगवाएं, आसपास की लेबर आप लगा सकते हैं और जो बिल्डिंग का काम जो पहले से चल रहा है वो आप कर सकते हैं। रोड का काम चलता रहेगा, जो रोड का जो काम बनने का काम है वो चलता रहेगा। और कई लोगों के सवाल जवाब यह है कि खुद की गाड़ी लेकर हम कहाँ जा सकते हैं, कहाँ आ सकते हैं। यह हम आपको बता दें, कोई विद्यार्थी है, वो पेपर देने गया हुआ है, उसको आना है या पेपर देने जाना है। अब लॉकडाउन में पेपर वैसे कैंसिल हो गए हैं, लेकिन कहीं बाहर जाना है तो वो खुद की गाड़ी लेकर जा सकता है। उसकी एक कंडीशन और शर्त ये है कि उसका जो I card है, जैसे रोल नंबर है, उसके साथ होना ज़रूरी है, उसके पास होना ज़रूरी है तो वह खुद की गाड़ी लेकर जा सकता है। या कोई विद्यार्थी पेपर देने गया हुआ है, वो बीच में फंसा हुआ है तो वो अपने शहर, अपने गाँव जा सकता है। बाकायदा उसको अपना I card या रोल नंबर दिखाना पड़ेगा। इसके साथ साथ हम आपको बता दें, बस चलेगी पचास परसेंट सवारियों के साथ बस चलेगी। इसके साथ साथ हम आपको बता दें, टैक्सी भी चलेगी, कैब भी चलेगी। टैक्सी और कैब में तीन ड्राइव, ड्राइवर समेत तीन लोग की परमिशन है और इनके साथ साथ एक कंडीशन यह भी रखी गई है, जो टैक्सी, कैब जो भी है, उनके मास्क और ग्लव्स साथ होने चाहिए, सैनिटाइज़र साथ होना चाहिए। पूरा नियम का पालन करेगा तभी ये चल पाएगी। ऑटो ई रिक्शा भी चल सकेगी। और किसी प्रोग्राम में अगर जाना है, अगर आपको किसी प्रोग्राम में जाना है तो डीसी से परमिशन लेनी पड़ेगी। यह सारी पावर डीसी साहब को दे दी गई है। और हम आपको बता दें, अगर कोई आपको प्रोग्राम करना है या जाना है तो डीसी साहब से परमिशन लेनी पड़ेगी। दस बजे तक होटल ढाबे खुले रहेंगे अगर आप होम डिलीवरी करते हैं। यह शर्त है, बाकायदा यह शर्त है। अगर आप होम डिलीवरी करते हैं तो 10 बजे तक होटल ढाबे खुले रहेंगे। और इसके साथ साथ मैं आपको बता दूँ कि मृत्यु पर अगर किसी की मृत्यु हो जाती है तो मृत्यु पर 20 से ज़्यादा लोगों की इजाज़त नहीं है। 20 से ज़्यादा व्यक्ति नहीं जा सकते। अगर किसी की मौत हो जाती है तो 20 से ज़्यादा व्यक्तियों को इजाज़त नहीं है। और सबसे बड़ी और अहम बात है, जिनकी शादी होनी है, जिनको, जिसने परमिशन ले रखी है, उनके लिए खुशखबरी है, उनकी शादी हो सकती है। शादी होगी लेकिन परमिशन लेनी पड़ेगी। किसी की परमिशन अगर ली हुई है तो वो शादी कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर किसी की शादी की तारीख रखी हुई है तो वो डीसी साहब से डायरेक्ट जाकर परमिशन ले सकते हैं। लेकिन शर्त ये है कि शादी में कम से कम व्यक्ति बुलाए जाएं, यह कंडीशन रखी गई है। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं, कुछ लोगों के सवाल आ रहे थे, वो मैंने नोट किए हैं। नाई की दुकानें बंद रहेगी साथियों, नाई की दुकानें बंद रहेगी। भाई साहब पहले ही कटिंग कुटिंग करवा के, दाढ़ी दूढ़ी करवा के तैयार रहना चाहिए। नाई की दुकानें बंद रहेगी। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं, सिनेमा घर हैं, कुछ लोगों के सवाल हैं कि फ़िल्म देख सकते हैं क्या? सिनेमा घर हैं वो भी बंद रहेंगे, नाई की दुकान भी बंद रहेगी, नाई की दुकान बंद रहेगी साथियों। पहले मैंने कह दिया था खुली रहेगी, लेकिन मैं आपको बता दूँ कि नाई की दुकान है वो बंद रहेगी और जो बिजली की दुकान है वो भी बंद रहेगी। सिनेमा हॉल वो भी बंद रहेंगे, मॉल भी बंद रहेंगे, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स भी बंद रहेंगे। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूँ जिम भी बंद रहेगी, मंदिर, गुरुद्वारा, चर्च, मस्जिद ये भी बंद रहेंगे। सभी साथियों से गुजारिश है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। एक बार फिर से मैं आपको बता दूँ कि क्या क्या चीज़ खुली रहेगी, इसलिए सभी साथियों से गुजारिश है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जोमेटो, स्विगी होम डिलीवरी, बिल्कुल होम डिलीवरी आप कर सकते हैं, होम डिलीवरी की आपको इजाज़त दे दी गई है। इसलिए सभी साथियों से गुजारिश है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, जिससे सभी जानकारी, यह जानकारी सभी साथियों तक पहुंच सके। हमारा उद्देश्य और मकसद एक ही होना चाहिए कि यह जानकारी हर एक व्यक्ति, हर एक नागरिक तक पहुंच सके, जिससे उनको कोई भी परेशानी और दिक्कत का सामना करना ना पड़, ना करना पड़े। सरकारी विभाग के सभी ऑफिस खुले रहेंगे साथियों। हरियाणा पुलिस भी अपने काम पर लगी रहेगी, होम गार्ड भी अपने काम पर लगे रहेंगे, civil defence, fire brigade, emergency service भी शुरू रहेगी, जेल विभाग भी खुले रहेंगे और जेल विभाग में कर्मचारी हैं वो भी कार्य करते रहेंगे। बिजली विभाग में जो कर्मचारी हैं वो भी कार्य करते रहेंगे और जो पानी विभाग है, वाटर विभाग है, वो भी खुला रहेगा साथियों। उससे जुड़े हुए व्यक्ति भी कार्य कर सकते हैं। सभी साथियों से गुजारिश है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर दें। एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट से जुड़े हुए जो कार्य हैं वो भी जारी रहेंगे। स्वास्थ्य विभाग भी जारी रहेगा। हॉस्पिटल, क्लिनिक, मेडिकल, जानवरों की हॉस्पिटल भी खुले रहेंगे, लैब भी खुली रहेगी। इसके साथ साथ चश्मे की दुकानें भी खुली रहेगी। सबसे बड़ी सवाल था लोगों का कि चश्मे की दुकानें खुली रहेगी क्या, तो चश्मे की दुकानें खुली रहेगी। इसके साथ साथ डेंटल क्लिनिक भी खुले रहेंगे। एम्बुलेंस जो इमरजेंसी सर्विस है, एम्बुलेंस एम्बुलेंस को जो बना रहे हैं, जो मैन्युफैक्चर हैं, वो दुकानें खुली रहेंगी, बना सकते हैं एम्बुलेंस। एग्रीकल्चर से जुड़ी हुई दुकानें और किसानों के लिए छूट दे दी गई है, किसान कहीं भी आ जा सकते हैं, मंडियों में कोई भी काम है तो वो कर सकते हैं। लेकिन यह निर्धारित नहीं किया गया कि किसानों को कोई पास बनवाना पड़ेगा यही या ना बनवाना पड़े, यह नहीं लिखा हुआ है। और इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं, इसके साथ साथ मैं आपको बता दूँ, बैंक भी खुले रहेंगे। सबसे बड़ी और अहम बात, लोगों के कई सवाल थे, लोगों के आज सुबह पंद्रह बीस फ़ोन बैंक के बारे में आ गए थे, बैंक खुले रहेंगे साथियों। फाइनेंस कंपनी भी खुली रहेगी, इंश्योरेंस जो सेक्टर है वो भी खुले रहेंगे। एक भाई का सवाल है कि दारू के ठेके खुले रहेंगे क्या? भाई साहब पहले ही पेटी पुट्टी लेके रख लेनी चाहिए आपको, दारू के ठेके बंद रहेंगे, दारू के ठेके नहीं खुलेंगे। इसके साथ साथ एटीएम है, एटीएम खुले रहेंगे। और सबसे बड़ी बात, मनरेगा का कार्य है वो सबसे बड़ी और अहम बात, मनरेगा पर जो कार्य कर रहे जो मजदूर हैं उनके लिए खुशखबरी ये है कि मनरेगा के जो कार्य हैं वो जारी रहेंगे, खुले रहेंगे। पेट्रोल पंप खुले रहेंगे, गैस एजेंसी खुले रहेंगे, सीएनजी खुली रहेगी, पोस्ट ऑफिस खुले रहेंगे, इंटरनेट सर्विस भी जारी रहेगी। इंटरनेट सर्विस से जुड़े हुए व्यक्ति जो भी हैं वो अपना कार्य कर सकते हैं। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं, ट्रेन भी जारी भी चलेगी, ट्रांसपोर्ट के जो कार्य हैं वो भी चलेंगे। आई और सबसे बड़ी और अहम बात मैं आपको बता दूं, हाईवे पर जो ट्रक रिपेयर की दुकानें हैं, जो ट्रक की रिपेयर की दुकानें हैं वो भी खुली रहेगी। और हाईवे पर जो ढाबे हैं, जो होटल हैं वो भी खुले रहेंगे साथियों। जो मेन हाईवे हैं वो उस पर ट्रक रिपेयर की दुकानें और ढाबे और होटल वो खुले रहेंगे। इसके साथ साथ आपको बता दूं, किराना की दुकान, राशन दुकानें, फ्रूट और सब्जी की दुकानें खुली रहेगी। प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया का कार्य जारी रहेगा। केबल सर्विस से जुड़े हुए व्यक्ति कहीं भी आ जा सकते हैं, केबल सर्विस से जुड़े हुए व्यक्तियों का कार्य जारी रहेगा। सरकारी कॉल सेंटर भी शुरू रहेंगे। सीएनसी सीएससी सेंटर जो गांव में हैं वो खुले रहेंगे, शहर में खुले नहीं रहेंगे। सीएससी सेंटर जो गांव में हैं वो खुले रहेंगे। कोरियर सर्विस भी जारी रहेगी, कोल्ड स्टोरेज सर्विस भी जारी रहेगी, वेयर हाउस भी खुले रहेंगे, होटल मोटल भी खुले रहेंगे। होटल में ही यह कंडीशन है कि इमरजेंसी लोग जो बाहर से आए हुए थे वो फंस गए हैं, वो रह सकते हैं। इस इनके लिए होटल में रहने के प्रबंध किया जा सकता है। वेयर हाउस भी खुले रहेंगे। प्लम्बर है, प्लम्बर अपना कार्य किसी के घर जाकर कर सकता है, उसको छूट दे दी गई है। इसके बाद बाद मैं आपको बता दूं, इलेक्ट्रीशियन भी अपना कार्य किसी के घर जाकर कर सकता है। मोटर मैकेनिक, जो मोटर मैकेनिक हैं वो अपना कार्य कर सकते हैं साथियों। कारपेंटर का कार्य जारी रहेगा। बिल्डिंग का काम, साथियों एक बड़ी और अहम बात यह है कि जो बिल्डिंग पहले से बन रही है उसका कार्य जारी रहेगा। और एक कंडीशन ये भी है, लेबर जो मजदूर है वो बाहर से ना बुलाएं, वो लोकल आसपास के एरिए से मजदूर बुला सकते हैं। रोड का जो काम है वो जारी रहेगा। पेपर देने गए विद्यार्थी, आपको मैं बता दूं, कुछ लोग साथी पूछ रहे हैं, लाइव पूछ रहे हैं कि जो गाड़ी खुद की कहाँ ले जा सकते हैं कहाँ नहीं। खुद की गाड़ी अगर लेके जानी है, कोई ज़रूरी काम है तो आपको डीसी से परमिशन लेनी पड़ेगी। और जो पेपर देने गए विद्यार्थी या देने जा रहे विद्यार्थी हैं वो खुद की गाड़ी लेकर जा सकते हैं। बाकायदा शर्त ये है कि उनको अपना रोल नंबर या I card दिखाना ज़रूरी है। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं, बस चलेगी, 50 प्रतिशत सवारियों के साथ बस चलेगी साथियों। और taxi, cab, auto, e rickshaw भी चलेगी, तीन लोगों के साथ चलेगी। लेकिन शर्त यह है कि पूरा जो कोरोना के जो नियम है, कानून कायदे हैं, उनका पालन होना ज़रूरी है। मास्क, सोशल डिस्टेंस और ग्लव्स होने ज़रूरी हैं, तभी वो चला सकते हैं। इसके साथ साथ किसी प्रोग्राम में अगर जाना है तो डीसी साहब से परमिशन लेनी पड़ेगी। और 10 बजे तक होटल ढाबे खुले रहेंगे, अगर उनके पास होम डिलीवरी करते हैं तो खुले रहेंगे। मृत्यु पर अगर किसी की मृत्यु हो जाती है तो 20 से ज़्यादा लोगों को वहाँ पर जाने की परमिशन नहीं है साथियों। और शादी अगर किसी खुशखबरी है कि जिसकी शादी होने वाली है उसकी शादी नहीं रुकने वाली, जिसने परमिशन ले रखी है तो उसकी शादी होएगी, और जिसने नहीं ले रखी तो वो डीसी से जाकर परमिशन ले सकते हैं। कम लोगों के साथ उनको शादी करने की परमिशन मिल जाएगी। सभी साथियों से गुजारिश है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कुछ लोगों के सवाल आ रहे थे कि नाई की दुकान सैलून खुलेंगे या नहीं खुलेंगे। सैलून बंद रहेंगे साथियों, सैलून नाई की दुकानें बंद रहेंगी, बिजली की दुकानें बंद रहेगी, सिनेमा मॉल शॉपिंग कॉम्प्लेक्स भी बंद रहेंगे, जिम भी बंद रहेंगे, मंदिर, गुरुद्वारा, मस्जिद, चर्च भी बंद रहेंगे। सभी साथियों से गुजारिश है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। यह जानकारी आपको कैसे लगी यह कमेंट के माध्यम से हम तक ज़रूर बताएं साथी।